चलिए तो बात करते हैं बाजार के जिस तरीके का मोमेंटम हम लोगों को दिखाई दे रहा है, तो इस बीच में दो ऐसी कंपनियां हैं, इनके अंदर जो है क्या हम लोगों को खरीदारी करनी चाहिए या अभी और इंतजार करना चाहिए। देखिए, आप जानते हैं कि गिरावट काफ़ी हो चुकी है इन दोनों ही कंपनियों के अंदर, बट मोमेंटम ऊपर की तरफ हम लोगों को देखने को मिलना चाहिए था, बट उस तरीके का मोमेंटम अभी फिलहाल में नहीं दिखाई दे रहा है। देखिए, अभी सबसे पहले तो आप बाजार के संकेतों को समझ लीजिए, क्योंकि बाजार के अंदर जिस तरीके के संकेत हम लोगों को दिखाई दे रहे तो कहीं ना कहीं इनका असर जो है इन कंपनियों पर हम लोगों को दिखाई दे सकता है। देखिए, संकेत क्या है? संकेत, पहला संकेत तो हम लोगों को ये दिखाई दे रहा है कि कोरोना वायरस की स्थिति लगातार जो है भयावह होती हुई नजर आ रही है। कल के दिन लगभग अड़सठ हज़ार केसेस नए जो है दिखाई दिए हैं, तो कहीं ना कहीं इन कंपनियों के अंदर हम लोगों को हलचल और भी जो है देखने को मिल सकती है। तो अब हलचल क्या होगी? देखिए, बर्गर किंग का नाम आपने सुना ही है, तो कहीं ना कहीं मुंबई के अंदर अगर लॉकडाउन जैसी कोई ऐसी समस्या हम लोगों को सामने निकल के आती है, या फिर लोग कहीं ना कहीं अवॉइड करते हैं बाहर जाने से, बाहर का खाना खाने से, तो जिसकी वजह से कंपनी के बिजनेस पर सीधा-सीधा असर जो है पड़ता हुआ नजर आता है, जिसकी वजह से हमें स्टॉक्स के अंदर और भी गिरावट देखने को मिल सकती है या यहाँ से तेज़ी भी देखने को मिल सकती है। दूसरी बात यह है कि जो दूसरा शेयर है हमारा railtel का, देखिए ये भी उसी कैटेगरी में ही आता है कि कहीं ना कहीं कोरोना वायरस की वजह से ये भी इफेक्ट हो रहा है लगातार जो है, इसके अंदर भी हम लोगों को हलचल देखने को मिल रही है। बट कहीं ना कहीं अगर हम इन कंपनियों के बिजनेस को देखेंगे तो पाएंगे कि कहीं ना कहीं मोमेंटम हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। सबसे पहले बात करते हैं railtel की, तो railtel कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी मानी जाती है। जिस तरीके से आपने देखा है कि अब तक लगातार जो है इसके बिजनेस के अंदर हम लोगों को पिछले चार पाँच सालों से ग्रोथ देखने को मिल रही है। देखिए, वाईफाई कनेक्टिविटी का काम है तो और भी आगे बढ़ने वाला है। फिलहाल में कंपनी के स्टॉक्स में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। तो आईपीओ जब आता है उसके बाद में लिस्टिंग होती है, तो इसी तरीके की हलचल आपको अक्सर देखने को मिलती है। तो फिलहाल में कोई घबराने वाली बात ऐसी है नहीं। तो फिलहाल में अगर एक सौ सत्ताईस रुपये के आसपास ये स्टॉक्स हम लोगों को दिखाई दे रहा है, इस समय सवाल ये खड़ा हो रहा है कि क्या इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों बिल्कुल खरीदारी करनी चाहिए, क्योंकि देखिए कोई भी स्टॉक्स आपसे ये तो कहेगा नहीं कि आप इसके अंदर खरीदारी कर लीजिए, अब मैं यहाँ से बढ़ने वाला हूँ। तो ये सारी चीज़ें आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेंगी। तो कहीं ना कहीं आपको तैयारी सिर्फ नीचे की करके चलनी पड़ती है और स्टॉक्स के अंदर किसी भी लेवल पे आप खरीदारी कर सकते हैं अगर कंपनी आपको मजबूत दिखाई दे रही है तो। तो railtel बहुत ही बेहतरीन कंपनी है, बट अगर गिरावट की बात करें तो पिछले एक महीने से लगातार जो है स्टॉक्स के अंदर गिरावट हम लोगों को दिखाई दे रही है। एक सौ चौहत्तर रुपये के आसपास, इससे ऊपर भी लेवल हम लोगों को दिखाई दिए थे। वहाँ से अब तक अगर परसेंटेज देखें तो लगभग सत्ताईस परसेंट से ज़्यादा की गिरावट इसके अंदर हम लोगों को दिखाई दे चुकी है। तो अब आप इस चीज़ को थोड़ा सा ऑब्जर्व कर सकते हैं कि स्टॉक्स के लिस्टिंग जिस तरीके से हुई, कहीं ना कहीं लगातार जो है प्रॉफिट बुकिंग हम लोगों को इसके अंदर दिखाई दे रही है। बट अगर कंपनी का बिजनेस देखें तो लगातार जो है इसके बिजनेस के अंदर हम लोगों को ग्रोथ देखने को मिली है। तो अनुमान यही लगाया जा सकता है कि स्टॉक्स के अंदर आपको डेफिनेटली ऊपर के लेवल देखने को मिलेंगे। बट ये सारी कहानी दोस्तों लॉन्ग टर्म की है, क्योंकि शॉर्ट टर्म में और भी नीचे की गिरावट हमें इसके अंदर देखने को मिल सकती है। तो इसलिए तो मैं आपसे कहता हूँ कि आपको सिर्फ नीचे की तैयारी करके चलनी है। कुछ माल आप यहाँ उठाइएगा, कुछ नीचे गिर जाएगा और वहाँ पे उठाना है।
और गिरावट होती है तो वहाँ पे आपको खरीदारी के लिए तैयार रहना है। तो कहीं ना कहीं आपको अपनी प्रिपरेशन इस हिसाब से ही करके चलनी है कि अगर आप सौ शेयर्स इसके अंदर खरीदारी करना चाहते हैं या फिर कैपेसिटी रखते हैं, सौ शेयर्स खरीद सकते हैं, बारह हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो दो हज़ार रुपये यहाँ पे लगा दीजिएगा, टुकड़ों में लगाइएगा। टुकड़ों में अगर आप इन्वेस्टमेंट करके चलेंगे तो कहीं ना कहीं आपको ही इसके अंदर सबसे ज़्यादा जीत हासिल होने वाली है। देखिए अगर दूसरा पार्ट देखें तो रेवेन्यू का पार्ट है, तो रेवेन्यू लगातार कंपनी का बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। 2016 से लेकर अब तक कोई भी साल ऐसा नहीं है कंपनी के अंदर हम लोगों को ग्रोथ नहीं दिखाई दे रही है। तो लगातार ग्रोथ कंपनी के अंदर बनती हुई नजर आ रही है, रेवेन्यू लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अब एक नज़र डालते हैं कि इसके जो क्वार्टरली नतीजे आए थे तो वो किस तरीके के रहे थे। तो तीन सौ चौरानवे करोड़ रुपए के आसपास सेल्स हम लोगों को दिखाई दे रही है। इससे पहले देखें तो सितंबर 2020 में लगभग दो सौ पैंसठ करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रही थी, तो वहाँ से भी तेजी हम लोगों को दिखाई दे रही है। उससे पहले देखें तो दिसंबर 2019 में, यानी कि ठीक एक साल पहले दो सौ अट्ठावन करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रही थी, तो वहाँ से भी तेजी के संकेत हमें कंपनी के अंदर दिखाई दे रहे हैं। तो फिलहाल में तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं दिखाई दे रही। और अगर देखें तो टोटल इनकम भी, भी कंपनी की बढ़ती हुई नजर आ रही है, चार सौ करोड़ रुपए के आसपास पहुंच चुकी है, जो कि पिछले क्वार्टर में आपको दिखाई दे रही थी लगभग दो सौ चौहत्तर करोड़ रुपए के आसपास। तो वहां से भी तेजी के संकेत दिखाई दे रहे हैं। नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं तो उनहत्तर करोड़ रुपए के आसपास निकल के आया, जो कि पिछले क्वार्टर में आपको दिखाई दे रहा था लगभग सत्ताईस करोड़ रुपए के आसपास। तो वहां से भी हम लोगों को तेजी के संकेत दिखाई दे रहे हैं। अब देखिए मोटा मोटी समझ लेते हैं कि साल दर साल में कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो अब तक किस तरीके की दिखाई दे रही है। देखिए 2016 से देखने की कोशिश करते हैं तो पाँच सौ बहत्तर करोड़ रुपए के आसपास सेल्स आपको दिखाई दे रही है। वहां से देखें तो अगले ही साल लगभग आठ सौ सैंतालीस करोड़ रुपए के आसपास पहुंचते हुए नजर आई। उसके बाद नौ सौ तिरासी करोड़, नौ सौ छियासी करोड़ और एक हज़ार अस्सी करोड़ के आसपास पहुंच चुकी है। तो कहने का मतलब ये कि कोई भी शिकायत का मौका कंपनी आपको नहीं दे रही है, लगातार कंपनी के अंदर सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है। ये चीज़ नोट करने वाली है। अगली बात करते हैं तो टोटल इनकम देखिए, लगातार जो है कंपनी की टोटल इनकम भी हम लोगों को बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। छह सौ इकतालीस करोड़, आठ सौ निन्यानवे करोड़, एक हज़ार चौबीस करोड़। हाँ, इक्का दुक्का साल जरूर गिरावट देखने को मिली है, एक हज़ार सत्रह करोड़ के आसपास निकल के आ रही है मार्च 2019 के अंदर। उसके बाद देखें तो तेजी के संकेत दिखाई दिए हैं, लगभग ग्यारह सौ बारह करोड़ के आसपास इस समय दिखाई दी है। उसके बाद देखते हैं तो नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट एक सौ अड़तीस करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रहा है, जो कि पिछले साल आपको दिखाई दे रहा था लगभग एक सौ नौ करोड़ के आसपास। तो कहने का मतलब है कि वहां से हमें तेजी के संकेत दिखाई दे रहे हैं। बट अगर उससे पहले देखें तो एक सौ छप्पन करोड़ रुपए के आसपास दिखाई दे रहा था, तो वहां तक अभी नेट प्रॉफिट नहीं पहुंचा है। तो फिलहाल में देखें तो ओवरऑल कंक्लूजन हम लोगों को पॉजिटिव दिखाया जा रहा है कंपनी का। दोस्तों बात करते हैं बर्गर किंग के बारे में। देखिए स्टॉक्स के अंदर इसमें भी आपको लगातार गिरावट देखने को मिल रही है, एक सौ उनतीस रुपये तक पहुंच चुका है। लगातार गिरते गिरते स्टॉक्स हम लोगों को ऊपर के लेवल पर जिस तरीके से स्टे करता हुआ नजर आ रहा था, एक समय लग रहा था कि एक सौ चालीस रुपये के आसपास ये स्टॉक्स रुकेगा, उसके बाद ऊपर के जाने की कोशिश करेगा, बट ऐसा हुआ नहीं। वापस से इसके अंदर नीचे के लेवल्स हम लोगों को लगातार बनते हुए नजर आ रहे हैं। पिछले पाँच दिनों से देखें तो स्टॉक्स के अंदर भयंकर गिरावट आपको देखने को मिल रही है। काफ़ी दिनों से कंसोलिडेशन का फेज इसके अंदर चल रहा था, ऊपर जाता था नीचे जाता था, वापस से आपको एक ही प्राइस के आसपास मूव करता हुआ नजर आ रहा था। बट फाइनली कह सकते हैं कि प्रॉफिट बुकिंग इसके अंदर लगातार हम लोगों को देखने को मिल रही है। देखिए इस कंपनी के अंदर भी वही हाल हो रहा है जो आपने देखा है railtel के अंदर, लगातार जो है प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है, ऊपर जाने की कोशिश करता है बट कहीं ना कहीं इसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है। तो इसके अंदर जो भी पैसा आईपीओ के अंदर इन्वेस्ट हुआ था, क्योंकि आपको पता है कि प्राइसिंग काफ़ी नीचे थी, लगभग साठ रुपये के आसपास थी, तो वहाँ से लेकर जो है मल्टी बैगर रिटर्न जो है लोगों के बनते हुए नजर आए हैं। तो कहीं ना कहीं धीरे धीरे करके पैसा निकाला जा रहा है। अब इस स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को ऊपर के लेवल देखने को मिलेंगे भी या नहीं मिलेंगे, इसके लिए मैंने दोस्तों आपको पहले ही बता दिया है कि कोई भी कंपनी जिसका बिजनेस हम लोगों को अच्छा खासा दिखाई दे रहा है, उसके बिजनेस में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लगातार ग्रोथ उसके अंदर दिखाई दे रही है, मोमेंटम अगर अच्छा खासा है तो आपको डेफिनेटली जो है उसके अंदर ऊपर के लेवल देखने को मिलेंगे। तो अगर इसके बिजनेस मोमेंटम को देखने की कोशिश करेंगे तो पिछले कई सालों से लगातार सेल्स इसकी बढ़ती हुई नजर आ रही है। देखिए कंपनी का अगर लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस देखेंगे तो दो तीन चीज़ें हैं वो मैं साथ के साथ आपको बताने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले देख लेते हैं कि कंपनी के अंदर जो रेवेन्यू है उसके अंदर किस तरीके के चेंजेस दिखाई दे रहे हैं। तो 2018 से लेकर लगातार जो है कंपनी का रेवेन्यू हम लोगों को बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। हाँ, इक्का दुक्का साल में हम लोगों को गिरावट देखने को मिली, बट वापस से देखें तो पॉजिटिव मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है। अब अगर देखें तो नतीजे किस तरीके के रहे हैं, अभी हाल फिलहाल में जो रिजल्ट आए हैं कंपनी के, तो सेल्स में देखें तो बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। दिसंबर 2020 में लगभग एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए के आसपास निकल के आई है, जो कि पिछले क्वार्टर में आपको दिखाई दे रही थी लगभग छियानवे करोड़ के आसपास। पिछले साल देखें तो लगभग दो सौ सत्ताईस करोड़ के आसपास थी, वहां से गिरावट देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर देखें तो टोटल इनकम भी कंपनी की बढ़ती हुई नजर आ रही है, एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपए के आसपास पहुंच चुकी है, जो कि पिछले क्वार्टर में दिखाई दे रही थी एक सौ दस करोड़ के आसपास। बट हाँ, पिछले साल से ये डेटा हम लोगों को कमजोर दिखाई दे रहा है, दो सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रही है, वहां से गिरावट देखने को मिल रही है। अब देखें नेट प्रॉफिट के अंदर लगातार गिरावट है, उनतीस करोड़ के आसपास जो है नेगेटिव में आपको इस समय दिखाई दे रहा है। पिछले क्वार्टर की स्थिति जो हम लोगों को दिखाई दे रही है वो अड़तीस करोड़ के आसपास नेगेटिव में है। तो अब देखिए नेट प्रॉफिट तो नेगेटिव में ही है, बट देखिए तो कम दिखाई दे रहा है, तो कहीं ना कहीं संकेत थोड़े से पॉजिटिव हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं। अब अगर देखें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी के अंदर जो है क्या कुछ दिखाई दे रहा है, क्या चल रहा है, तो 2018 से लेकर अब तक की अगर स्थिति देखें तो तीन सौ अठहत्तर करोड़ के आसपास आपको सेल्स दिखाई दे रही थी। सेल्स के अंदर लगातार इंप्रूवमेंट आपको दिखाई दे रहा है, कंपनी के अंदर हर साल लगातार सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है। इसी तरीके से अगर टोटल इनकम देखें तो तीन सौ अठासी करोड़ के आसपास थी, उसके बाद छः सौ चवालीस करोड़ हो गई है, उसके बाद आठ सौ छियालीस करोड़ के आसपास दिखाई दे रही है। तो सेल्स पॉजिटिव है, टोटल इनकम लगातार कंपनी की बढ़ रही है। बट यहाँ पे जो वीक पॉइंट हम लोगों को दिखाई दे रहा है वो नेट प्रॉफिट का है। तो नेट प्रॉफिट के अंदर गिरावट देखने को मिली है, इस साल भी लगभग छिहत्तर करोड़ के आसपास नेगेटिव दिखाई दे रहा है। इससे पहले देखिए तो लगभग अड़तीस करोड़ के आसपास नेगेटिव दिखाई दे रहा था, उससे पहले देखिए तो लगभग बयासी करोड़ के आसपास नेगेटिव दिखाई दे रहा था। तो कंपनी के अंदर जो कमी हम लोगों को दिखाई दे रही है वो सिर्फ नेट प्रॉफिट की ही है। लगातार कंपनी का जो मुनाफा है वो गिरता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी के मुनाफे के अंदर हम लोगों को मजबूत स्थिति नहीं दिखाई दे रही है, जिस वजह से लोगों के अंदर एक भय इस समय हम लोगों को दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं अपना माल इसके अंदर लगातार हम लोगों को निकालते हुए नजर आ रहे हैं। बट ये कोई श्योर नहीं है कि नेट प्रॉफिट लगातार गिर रहा है, आगे नेट प्रॉफिट बढ़ेगा ही नहीं। तो ऐसा भी हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों के अंदर जिस तरीके से लगातार सेल्स के अंदर हम लोगों को इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है, तो नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आए, कंपनी का मुनाफा हो और आगे स्टॉक्स के अंदर भी आपको धमाका होता हुआ नजर आए। तो उस चीज़ के लिए आपको अपने आप को प्रिपेयर करना पड़ेगा।
इसलिए दोस्तों कहते हैं कि लॉन्ग टर्म के अंदर निवेश करो और लॉन्ग टर्म में होल्ड कीजिएगा। तो ऐसी डीमेट अकाउंट आपको ओपन कराने चाहिए जो लॉन्ग टर्म में किसी भी तरीके का कोई डिलीवरी चार्ज आपसे ना ले। मेरा कहने का मतलब ये है कि काफ़ी सारी जो कंपनियां हैं, काफ़ी सारे जो ब्रोकर हैं, वो आपसे होल्डिंग पे भी चार्ज वसूलते रहते हैं। तो कम से कम ऐसे डीमेट अकाउंट ओपन कराइए जो होल्डिंग पे आपसे किसी भी तरीके का कोई चार्ज ना ले। दोस्तों आप चाहें तो UPSTOX के साथ में जुड़ सकते हैं, लॉन्ग टर्म डिलीवरी बिल्कुल फ्री है। इसके अंदर अगर आप डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये सारी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.